हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Kidney Stone के बारे में। इसको कुछ अन्य नामों से भी जानते हैं, जैसे रीनल कैलकुलाई, Urolithiasis, Nephrolithiasis या फिर हिंदी में बोला जाए तो किडनी की पथरी। इन जनरल देखा जाए तो Kidney Stone है वो बहुत ज़्यादा कॉमन डिसीज़ है throughout the globe, means विश्व के सभी कंट्रीज़ में पाया जाता है। ये किसी को भी हो सकता है, मेल और फीमेल दोनों को हो सकता है, बट प्रीडोमिनेंटली ये मेल में ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू फीमेल, और वो भी यूजुअली 20 से 50 साल की उम्र में ये ज़्यादा पाया जा सकता है। आपके आसपास किसी को भी Kidney Stone हुआ होगा, ज़रूर आपने देखा होगा, तो वो बताते हैं, या फिर हो सकता है आपको खुद ही हुआ होगा तो आपने महसूस किया होगा कि इसमें जो दर्द है बहुत ज़्यादा होता है, असहनीय दर्द जिसको बोलते हैं। ऐसा लगता है किसी ने चाकू घोंप दिया हो, इस तरीके से दर्द होता है। ये दर्द यूजुअली इधर पर बैक साइड में होता है या फिर ग्रोइन के एरिया में होता है। वो डिपेंड करता है कि आपका स्टोन कितना बड़ा है, कौन से टाइप का स्टोन है, उसके अकॉर्डिंगली ये अलग-अलग टाइप का या फिर अलग-अलग इंटेंसिटी का दर्द होता है। और इंडिया में देखा जाए तो लगभग 12% पॉपुलेशन अपने लाइफ में कभी ना कभी Kidney Stone है इसको फील करते हैं या फिर उनको Kidney Stone होता है। इसके यदि अर्ली डिटेक्शन हो जाता है तो उसको ट्रीटमेंट में भी आसानी होता है। इसलिए Kidney Stone का Symptoms को समझना और जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Kidney Stone के कौन-कौन से कारण होते हैं, कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, कौन-कौन से Symptoms होते हैं और उसका ट्रीटमेंट क्या है। So let's start with symptoms. तो Kidney Stone का सिम्टम हमें स्टार्टिंग में अपीयर नहीं होता है, ये तभी अपीयर होता है जब ये हमारे किडनी में मूव करता है, मीन्स जो स्टोन है किडनी में मूव करेगा या तो फिर वो यूरेटर की तरफ मूव करेगा, अदरवाइज कोई Symptoms हमें महसूस नहीं होगा। ये Kidney Stone किडनी से लेकर के ब्लैडर में कहीं पर भी पाया जा सकता है, इसका एग्जिस्टेंस इन बिटवीन कहीं पर भी हो सकता है। और यदि ये स्टोन यूरेटर में ब्लॉक हो जाता है या फिर लॉज हो जाता है तो फिर यूरिन का फ्लो नहीं हो पाता है और अल्टीमेटली किडनी में स्वेलिंग होने लगता है और ये कंडीशन काफ़ी पेनफुल होता है। तो ये एक सिम्टम है, मीन्स पेन तो होता ही है, प्लस किडनी में स्वेलिंग हो सकता है। उस कंडीशन में जो यूरेटर है वहाँ पर स्टोन फंसा हुआ होता है। अब जो Kidney Stone का प्राइमरी सिम्टम है वो है पेन, मीन्स दर्द होना बहुत ज़्यादा। तो दर्द कहाँ पर होता है? ये दर्द होता है जो रिब्स है उसके नीचे में, ये जो रिब्स होता है इसके नीचे वाले पार्ट में, और ग्रोइन वाले एरिया में भी पेन हो सकता है। ग्रोइन एरिया मीन्स जो हम लोग का अपर थाई है और जो एब्डोमेन है उसके बीच का पार्ट को हम लोग ग्रोइन बोलते हैं, तो वहाँ पर भी पेन होता है, काफ़ी इंटेंस पेन होता है। और ये पेन यूजुअली यहाँ पर साइड में होता है और इधर बैक साइड में होता है, क्योंकि जो किडनी का पोजीशन है वो बैक साइड में ज़्यादा होता है। इसके अलावा जो Kidney Stone में दर्द या फिर पेन होता है वो फ्लक्चुएट करता है, मीन्स वो वेव के फॉर्म में आता है। कभी पेन बहुत ज़्यादा इंटेंस होता है और कभी-कभी कम हो जाता है। इसके अलावा एक और जो सिम्टम है वो है कि जब हम लोग यूरिनेशन करते हैं, यदि Kidney Stone है तो उस यूरिनेशन में थोड़ा सा जलन होगा या फिर बर्निंग सेंसेशन होगा। और यूरिन एक ही बार में नहीं होता है, थोड़ा-थोड़ा करके हमें बार-बार यूरिन जाना पड़ सकता है। ये भी सिम्टम होता है Kidney Stone का। इसके अलावा Kidney Stone में जो यूरिन का कलर भी चेंज हो सकता है, वो पिंक, रेड या फिर ब्राउन हो सकता है, क्लाउडी हो सकता है, या फिर कई बार उसमें फाउल स्मेल आता है, मीन्स एक कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंट टाइप का स्मेल आता है यूरिन में, तो वो भी Kidney Stone का एक सिम्टम है। कई बार इसमें नोजिया और वॉमिटिंग भी फील हो सकता है, मीन्स जी मिचलना और उल्टी जैसा लगना, ऐसा भी फील हो सकता है। यदि Kidney Stone हुआ है आपको ड्यू टू इन्फेक्शन तो उस समय आपको फीवर या फिर ऐसे ठंडी भी लग सकता है। ये सारे Symptoms होते हैं। Kidney Stone में एक और चीज़ होता है कि जो दर्द होता है कभी यहाँ हो रहा है, कभी इधर हो रहा है, कभी इधर हो रहा है, कभी इधर हो रहा है, तो क्या होता है जो दर्द है या पेन है वो शिफ्ट करता है उसका पोजीशन। वो इसलिए होता है क्योंकि स्टोन शिफ्ट करता है, तो स्टोन जिधर जिधर शिफ्ट करता है उधर उधर क्या होता है, दर्द होता है। और ये Kidney Stone डिपेंड करता है आपका राइट किडनी में हुआ है या फिर लेफ्ट किडनी में हुआ है उसके ऊपर। यदि आपका लेफ्ट किडनी में हुआ है तो दर्द इस साइड होगा आपका, यदि राइट किडनी में हुआ है तो दर्द आपको इस साइड होगा। तो इस तरीके का यदि आपको Symptoms दिखाई दे रहा है या फिर पता लग रहा है तो आप इमीडिएटली डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, बिकॉज इसका जितना जल्दी आप ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाएंगे उतना जल्दी और आसानी से ठीक हो सकते हैं। अदरवाइज जो Kidney Stone है तो जो स्टोन का साइज़ होता है वो इंक्रीज हो गया तो आपको सर्जरी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। बट ये अर्ली डिटेक्ट हो जाता है, स्टोन का साइज़ छोटा रहता है तो उस कंडीशन में ये ऐसे ही ट्रीटमेंट ले सकते हैं, मीन्स मेडिसिन से ही निकल सकता है, कोई सर्जरी वगैरह का ज़रूरत नहीं पड़ता है। अब हम लोग बात करते हैं इसके कारण का। तो जो Kidney Stone है मेनली होता है कैल्शियम, ऑक्सलेट और यूरिक एसिड का डिपोजिशन होने से किडनी में या फिर यूरिनरी ट्रैक्ट में। इसका मतलब ये हुआ कि आपके यूरिन में जो क्रिस्टल फॉर्मिंग सब्सटेंस है उसका कंसंट्रेशन ज़्यादा है, या फिर ऐसे सब्सटेंस जो क्रिस्टल फॉर्मेशन को रोकते हैं उसका कंसंट्रेशन कम है, तब ये Kidney Stone होता है। अकॉर्डिंगली किडनी स्टोन्स को अलग-अलग टाइप्स में डिवाइड किया गया है। इसमें जो फर्स्ट टाइप का Kidney Stone होता है वो होता है कैल्शियम स्टोन। कैल्शियम स्टोन में जो कैल्शियम है उसका डिपोजिशन कैल्शियम ऑक्सलेट के फॉर्म में होता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि हमारे बॉडी को ऑक्सलेट कहाँ से मिलता है। तो ऑक्सलेट एक सब्सटेंस है जिसका प्रोडक्शन लीवर से होता है, या फिर हम लोग जो डाइट लेते हैं स्पेशली कुछ वेजिटेबल्स होते हैं और कुछ नट्स होते हैं, चॉकलेट्स होते हैं, इन सब में ऑक्सलेट प्रेजेंट होता है। ये हमारे डाइट से बॉडी में एब्जॉर्ब होता है।
तो ये ऑक्सलेट और फिर कैल्शियम दोनों मिलकर के कैल्शियम ऑक्सलेट बना लेते हैं और अल्टीमेटली वो किडनी में डिपॉजिट हो जाते हैं और कैल्शियम स्टोन का फॉर्मेशन होता है। कई बार कैल्शियम स्टोन का डिपोजिशन बहुत ज़्यादा अमाउंट में विटामिन डी का सप्लीमेंट लेने से या फिर कुछ ड्रग्स जैसे माइग्रेन और सीजर का ट्रीटमेंट के लिए लेते हैं उससे भी हो सकता है और कैल्शियम स्टोन का फॉर्मेशन हो सकता है। इसमें जो सेकंड टाइप का स्टोन होता है वो होता है स्ट्रुवाइट स्टोन। ये यूजुअली यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन के कारण होता है। जब यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो जाता है जिसके कारण फिर स्टोन का डिपोजिशन किडनी में होने लगता है और इस कंडीशन में भी कैल्शियम और फॉस्फेट का ही डिपोजिशन होता है और ये जो स्टोन का साइज है बहुत जल्दी ग्रो करता है इस टाइप के स्टोन में। इसमें जो थर्ड टाइप के स्टोन होता है वो होता है यूरिक एसिड स्टोन। ये तब होता है जब बॉडी से बहुत ज़्यादा अमाउंट में फ्लूइड का लॉस हो जाता है लंबे समय तक। जैसे कि किसी को क्रोनिक डायरिया हो गया तो वो डायरिया लंबे समय तक चलेगा तो फ्लूइड का लॉस बहुत ज़्यादा हो जाएगा। प्लस किसी में माल एब्जॉर्प्शन हो गया, मीन्स प्रॉपरली एब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा है उस कंडीशन में, या फिर जिन लोग हाई प्रोटीन डाइट ले रहे हैं उनमें, या फिर किसी को डायबिटीज़ है या फिर मेटाबॉलिक सिंड्रोम है उनमें भी ये यूरिक एसिड स्टोन के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसमें जो फोर्थ टाइप होता है वो होता है सिस्टीन स्टोन्स। ये यूजुअली हेरिडिटी प्रॉब्लम है, मीन्स जेनेटिकली ये पेरेंट टू चाइल्ड में ट्रांसफ़र हो सकता है, जिसको हम लोग बोलते हैं सिस्टीन्यूरिया। इससे क्या होता है, जो किडनी है स्पेसिफिक टाइप का जो अमाइनो एसिड है उसका सिक्रेशन बहुत ज़्यादा करता है, तो उसके बाद फिर ये सिस्टीन स्टोन बन जाता है। अब हम लोग बात करते हैं Kidney Stone के डायग्नोसिस का। तो जो Symptoms है उससे प्राइमरली पता चल जाता है कि Kidney Stone हो सकता है, बट उसको कंफर्म भी तो करना पड़ेगा कि ये Kidney Stone है कि कुछ दूसरा है। तो उसके लिए जो फर्स्ट टेस्ट होता है ब्लड टेस्ट होता है। ब्लड में कैल्शियम और यूरिक एसिड का कंसंट्रेशन देखा जाता है, उसके अकॉर्डिंगली डॉक्टर को पता लग जाता है कि Kidney Stone हो सकता है या फिर नहीं। अब इसमें जो सेकंड टेस्ट होता है वो होता है यूरिन टेस्ट। इसमें डॉक्टर आपको यूजुअली दो दिन तक यूरिन का कलेक्शन करने के लिए बोलते हैं या फिर 24 आवर तक कलेक्शन करने के लिए बोलते हैं, जिससे आपका यूरिन का प्रॉपर सैंपल मिल पाए। अब यूरिन में आपका डिटेक्ट किया जाता है कि ऐसे जो मिनरल्स है वो कितने अमाउंट में जो स्टोन या फिर क्रिस्टल का फॉर्मेशन कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस उन सब्सटेंस का कंसंट्रेशन कितना कम है जो क्रिस्टल फॉर्मेशन को प्रिवेंट करते हैं, तो अकॉर्डिंगली डॉक्टर्स को पता चल जाता है कि Kidney Stone है या फिर नहीं है। इसके अलावा आजकल इमेजिंग टेक्नोलॉजी भी यूज़ किया जाता है, जैसे कि सिटी स्कैन हो गया या फिर अल्ट्रासाउंड हो गया। बट यूजुअली आजकल एक्सरे यूज़ नहीं किया जाता है, क्योंकि एक्सरे में जो बड़े स्टोन है वो तो समझ में आ जाएंगे या फिर वो पता चल जाएगा, बट जो छोटे स्टोन है इनका साइज बहुत छोटा होता है वो डिटेक्ट नहीं हो पाते, तो एक्सरे यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि वो एग्जैक्ट रिजल्ट नहीं दे पाएगा।
कई बार डॉक्टर्स जो स्टोन पास हुआ है आपके यूरिन से उसका भी एनालिसिस करते हैं। तो अब जो स्टोन पास होगा वो आपको मिलेगा कैसे? तो उस कंडीशन में डॉक्टर बोलते हैं एक स्ट्रेनर आपको दे देते हैं, ठीक है। स्ट्रेनर मीन्स एक तरीके का छन्नी। अब जब आप यूरिन करोगे तो उसमें यूरिन करोगे तो यूरिन पास हो जाएगा, और यदि कोई स्टोन आपके यूरिन में है तो उस छन्नी में वो अटक जाएगा। फिर उसको लेकर के आपको डायग्नोसिस के लिए, फिर फर्दर टेस्टिंग के लिए दे देना है। तो उसको टेस्ट करते हैं तो किस टाइप का आपका Kidney Stone है उसको समझने में डॉक्टर्स को मदद मिलती है। तो ये सारे हो गए डायग्नोस्टिक टूल्स। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसका ट्रीटमेंट का। तो इसके ट्रीटमेंट के लिए अलग अलग टाइप से हो सकता है। जैसे किसी का जो स्टोन है उसका साइज़ छोटा है तो उसका अलग ट्रीटमेंट होगा, जिसका साइज़ बड़ा है तो उसका ट्रीटमेंट अलग होगा। तो जो छोटा स्टोन है या फिर अर्ली डिटेक्ट हो गया उसका ट्रीटमेंट के लिए जो फर्स्ट है जो डॉक्टर बोलते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने का। जब आप ज़्यादा पानी पियोगे तो आपका यूरिन जो है वो डाइल्यूट होगा, तो उसमें जो क्रिस्टल्स है डिसॉल्व होकर के निकलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसमें यूजुअली रिकमेंड किया जाता है कि 1.8 टू 3.6 लीटर तक आप पानी डेली पीजिए ताकि आपका यूरिनेशन प्रॉपर हो और आपका जो किडनी का स्टोन है ऐसे ही निकल जाए। इसके अलावा Kidney Stone में दर्द भी होता है तो उसको रिलीव करने के लिए कुछ दर्द निवारक गोलियां दी जाती है, जैसे कि एन एस एड्स हो गया, आइबुप्रोफेन वगैरह हो गया, तो ये सारा रिकमेंड करते हैं। और बहुत ज़्यादा दर्द होगा तो फिर डॉक्टर आपको कोई दूसरा मेडिसिन भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मेडिकल थेरेपी भी डॉक्टर्स देते हैं, कुछ मेडिसिन्स देते हैं जैसे कि अल्फा ब्लॉकर्स जो मसल है उसको रिलैक्स कर देते हैं ताकि आपका यूरेटर है वहाँ पर जो स्टोन फंसा हुआ है उसको निकलने में आसानी हो और आपको कम दर्द में वो सारा स्टोन निकालने में आसानी हो। बट ये सारा चीज़, ये सारा मेडिसिन आपको फिजिशियंस के सलाह के बाद ही लेनी है, आपको ऐसे ही खुद से नहीं लेनी है। अब हम लोग बात कर लेते हैं उन किडनी स्टोन्स का जिसका साइज़ थोड़ा सा लार्ज होता है, ठीक है। तो इसमें जो फर्स्ट चीज़ है using sound waves to break the stone, means जो साउंड है उसका वेव को यूज़ करते हैं जिससे जो स्टोन है ब्रेक हो जाता है। सिंपली आप देखोगे कि मान लो पानी रखा हुआ है, ठीक है, और वहाँ पर बहुत ज़ोर ज़ोर से म्यूजिक चलाओ तो जो ग्लास का पानी है उसमें क्या होगा, ऐसे वेव्स आएंगे, उसमें वाइब्रेशंस होने लगते हैं और उसी वाइब्रेशन की वजह से स्टोन टूट जाता है। वो इतना इंटेंस वाइब्रेशन होता है ड्यू टू साउंड। और इस टेक्निक को बोलते हैं ई एस डब्ल्यू एल, जिसका फुल फॉर्म होता है extra corporeal shock wave lithotripsy. तो इस टेक्निक का यूज़ करने के बाद जो स्टोन है वो छोटे-छोटे साइज में ब्रेक हो जाता है और अल्टीमेटली वो यूरिन के थ्रू पास हो जाता है। और जब E S W L technique से स्टोन नहीं निकलता है तो उस कंडीशन में फिर सर्जरी करना पड़ता है और इस टेक्निक को बोलते हैं परक्यूटेनियस नेफ्रोलाइथोटॉमी। इसमें सर्जिकली स्टोन है उसको रिमूव किया जाता है। तो इसमें इधर बैक साइड से, पीठ से एक स्मॉल जो है कट लगाया जाता है और उसमें इंस्ट्रूमेंट है इंसर्ट किया जाता है विथ टेलीस्कोप, और अल्टीमेटली जो स्टोन है उसका सर्जरी करके रिमूवल होता है। इसके अलावा एक और रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से हमारे बॉडी में जो कैल्शियम स्टोन है उसका फॉर्मेशन हो सकता है, and that is due to hyper activity of parathyroid gland. तो पैराथायराइड ग्लैंड क्या होता है, ये जो हमारा एडम्स एप्पल होता है इसके नीचे में प्रेजेंट होता है। ये पैराथायराइड हार्मोन रिलीज करता है जिसकी वजह से हमारे बॉडी में जो कैल्शियम का लेवल है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। जब कैल्शियम का लेवल इंक्रीज हो जाएगा तो उसकी वजह से कैल्शियम स्टोन बनने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। तो इस कंडीशन में जो हाइपर एक्टिव पैराथायराइड ग्लैंड है उसको सही करने के लिए उसका सर्जरी करना पड़ता है। तो ये तो हो गया कॉमन ट्रीटमेंट। अब हम लोग कुछ बात कर लेते हैं स्पेसिफिक ट्रीटमेंट का, मीन्स कौन से टाइप का स्टोन है उसके अकॉर्डिंगली कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो जो कैल्शियम स्टोन है उसके लिए यूजुअली थायजाइड डायूरेटिक दिया जाता है या फिर कोई फॉस्फेट कंटेनिंग प्रिपरेशंस दिया जाता है जिससे वो ठीक हो जाए। दूसरा जो यूरिक एसिड स्टोन होता है उसको सही करने के लिए एलोप्यूरिनॉल प्लस एल्कलाइजिंग एजेंट वगैरह दिया जाता है ताकि जो यूरिक एसिड है वो डिसॉल्व होकर के बाहर निकल जाए और ब्लड में और यूरिन में यूरिक एसिड का कंसंट्रेशन डिक्रीज हो जाए। थर्ड जो होता है स्ट्रुवाइट स्टोन, मीन्स जो यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन के कारण होता है, तो उस समय जो फिजिशियन है स्पेसिफिक कुछ एंटीबायोटिक्स देते हैं ताकि वो इन्फेक्शन पहले ख़त्म हो, फिर वो स्टोन का ट्रीटमेंट देते हैं। अब जो लास्ट टाइप का स्टोन है सिस्टीन स्टोन, तो उसको सही करने के लिए आपको डाइट में कम प्रोटीन लेने के लिए बोला जाता है, सॉल्ट कम लेने के लिए बोला जाता है, फ्लूइड ज़्यादा लेने के लिए बोला जाता है ताकि वो पर्टिकुलर आपका जो यूरिन है वो डाइल्यूट हो जाए। इसके अलावा जो सिस्टीन है उसको डिसॉल्व करने के लिए कुछ मेडिसिन्स दिए जाते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके काम का होगा। Thank you so much.